माई फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल गार्डिंग एट होम और अभी आपसे एक वीक पहले मैंने अपनी नर्सरी विजिट सेयर की थी और आज आप लोगों से अपनी शॉपिंग शेयर कर रही हूँ तो चलिए देखते हैं हमारी समर की कौन-कौन से प्लांट आप अपने गार्डन में इंक्लूट कर सकते हैं और ऐसी प्लांट जो बरसात तक आपको बढ़े हां प्लूमिंग देंगे बरसात तक क्या आपको ये पूरे 365 दिन अगर मैं कहूं तो फ्लावरिंग कुछ ऐसे पेरेनियल प्लांट जो मैंने बाई किये हैं वो मुझे देते रहते हैं तो चलिए देख लेते हैं कि मैंने कौन कौन से प्लांट नर्सरी से बाई किये हैं तो अगर अच्छा लगेगा मेरा ये वीडियो तो आप जरूर इसे लाइक शेयर और कमेंट करना तो बिलकुल भी मत बुलिएगा तो चलिए देखते हैं ये साधी मेरी शॉपिंग है सब आप देख रहे हैं वाइट फ्लार जिसमें पिंक शेड है मेरे पास जो पहले था वो यलू वाला है और एक रेड में है और ये थोड़ा सा जो डार्क पिंक में ये शेड है बहुत ही प्यारा लग रहा था ये दोनों ही कलर मुझे तो ये मैंने बिलकुल लिया हुआ है दो तो अपकी बार मैंने ये लाइट पिंक कलर में लिया है और ये फ्लांट मुझे यह देट सो रॉपय में मिला है और अगर आप इसके साइस की बात करें तो काफी बड़ा साइजrem कापी बडा है इसके बाद मने ये लिया हुआ है आप राजिता का जो की 20 रुपय में मुझ लगवक बीस से पचेस पौधे मैंने यह लिए हूए है और इसके बाद मैंने यह विनका लिए हुए हैं विनका बरसात तक अगर आप इसकी अच्छे से केर ना करें तो बरसात में कहीं जाकि यह खराब होजाता है तो इसलिए मैंने गलेडिया के प्लांट जादा लिए हैं इसके बाद मैंने ये नोप्ची के पौधे लिये हुए है जिसे 4 o clock कहते हैं या पॉटुलुका या पसलेन आप जो भी कहते हूं ये मैंने लिये हुए है तो बीस-बीस रुपए में मुझे ये विनका और गलेडिया के मिले इसके बाद मैंने ये हिबिसकस लिया हुआ है जो अपने देखिए यह थोड़े से वरीगेटेड वाली वराइटी है हमारी और यह रेड कलर के मैंने लिये हुए हैं तो यह भी मुझे हैं रूपीज में यह प्लांट मुझे मिला हुआ है और यह भी फ्लावरिंग आपको पूरे साल देगा अगर आप जमीन में लगा देते है तो इनकी बहुत सारे बल्ब जो है एक दूसरे से हो जाते हैं और इसके बाद जो मैंने लिया हुआ है वह अडेनियम की मैंने कुछ कलर अपने गार्डन में एट किये हुआ है यह थोड़ा सा ब्लैकेश इसमें टोन है रेड के साथ और यह मैंने परपल लिया हुआ है यह यह बहुत ही प्यारा कलर है तो लगभग 4 से यह 5 मैंने अडेनियम लिये हैं और यह लगभग मुझे 2500-200 रुपय में सारे ही प्लांट मीले हैं अडेनियम के जो प्लांट होते हैं उनकी कोडक्स के उपर डिपेंड करता हैं कि उनका क्या फ्राइस है अगर आप ज्यादा कोडेक्स अगर मोटा है बड़े प्लांट है तो वो थोड़े से महंगी होते हैं तो यह इस तरीकी से मैंने अडेनियम के पांच पौधे लिए हुए हैं और सभी जो हैं वो डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के यह अडेनियम है यह दिखे यह भी बहुत ही प्यारा परपल शेड यह दिखे लिए हैं तो इस तरीकी से मैंने यह पांच पौधे अडेनियम के लिए हुए हैं तो जब भी अडेनियम लें आप कोडेक्स जो हैं वो जरूर से चेक कर लें अपने बिल्कुल अडेनियम का तो बहुत ही प्यारा लगता है और डेजर्ट रोज है समर में बहुत अच्छी ब्लूमिंग करता है और बिल्कुल आपके यह पास हमेशा ही रहने वाला है पेरेनियल प्लांट है विंटर्स में भी आपको यह ब्लूमिंग बीच बीच में देता ही रहता है और जब बहुत ज़्यादा ठंड आ जाती है उस समय यह थोड़ा डूर्मेंसी पिरे मुझे यह निदे नियुक्त सकता है तरहा है वैसे यह मुझे यह रूर्पास फिले यह प्लांट मैं ने'sub decrease की जो ये पौदे हैं 20 से 25 रुपय में हमें मिले हैं ये मैंने थोड़े कम बाई किये हैं तो जब भी आप ऐसे प्लांट लेना समर वाले तो थोड़े आप आप देखने हैं यहां पर कितने सारे गंबले मेरे खाली हूँ हैं बिलकुल सारे में ही यह सारे जो मेरे सीजनल वाल करूंगी ताकि यह काफी अच्छे से चले या तो फिर मैं इनको जमीन में लगा दूंगी ताकि इनकी जो ब्लूमिंग है वो मुझे अच्छे से मिले और भी कौन-कौन सी प्लांट आप ले सकते हैं समर के वह आप मेरी वीडियो में देख सकते हैं जिसके पहले मैंने आप आप से नर्सरी विजिट शेयर किया हुआ था अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो जरूर से देखें और हो सके तो पैरेनियल प्लांट आप ज्यादा इंक्लूट करें इस समय तो चलिए इसी के साथ आप लोगों से लेती हुँ विदा फिर मिलोंगी नए वीडियो म ने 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 टोपे किसी